सफलता की तयारी, शहर से कुछ दूर एक बुजुर्ग दमपत्ती रहते थे। वो जगह बिलकुल शान्त थी, और आसपास एकका दुखका लोग ही नजर आते थे। एक दिन भोर में उन्होंने देखा की एक युवक, हाथ में फावडाल ये अपनी साइकल से कहीं जा रहा है, वो कुछ देर दिखाई दिया, और फिर उनकी नजरों से ओज़ल हो गया, दमपत्ती ने इस बात पर अधिक ध्यान नहीं दिया, पर अगले दिन फिर, वो व्यक्त की रोज फावडाल ये उधर से गुजरता और थोड़ी देर में आँखों से ओज़ल हो जाता, दमपत्ती इस सुनसान इलाके में इस तरह किसी के रोज आने जाने से कुछ परेशान हो गये, और उन्होंने उसका पीछा करने का फैसला किया, अगले दिन जब, वो उनके घर के सामने से गुजरा तो जी दमपत्ती भी, अपनी गाड़ी से उसके पीछे पीछे चलने लगे, कुछ दूर जाने के बाद वो एक पेड के पास रुका, और अपनी साइकल वही खड़ी कर आगे बढ़ने लगा, और अपने फावडे से जमीन खोदने लगा, दमपत्ती को ये बड़ा अजीब लगा और वेहिम्मत कर उसके पास पहुँचे, तुम यहां इस वीराने में ये काम क्यों कर रहे हो, युवक बोला जी, दो दिन बाद मुझे एक किसान के यहां काम पाने के लिए जाना है, और उन्हें ऐसा आदमी चाहिए जिसे खेतों में काम करने का रहा हूँ, दमपत्ती ये सुनकर काफी प्रभावित हुए और उसे काम मिल जाने का आशिरवाद दिया, फ्रेंज, किसी भी चीज में सफलता पाने के लिए तैयारी बहुत जरूरी है, जिस सिंसियरिटी के साथ युवक ने खुद को खेतों में काम करने के लिए तैयार कि कुछ उसी तरह हमें भी अपने अपने क्षेत्र में सफलता के लिए खुद को तैयार करना चाहिए